नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shri Ram GK में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा दस की विज्ञान के पाठ नंबर चार, प्रतिरक्षा एवं रक्त समूह से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर, जो जनरल साइंस के प्रश्न हैं। आने वाली एलडीसी भर्ती प्रतियोगिता के लिए भी ये महत्वपूर्ण होगा। तो देखते हैं कक्षा दस के विज्ञान का पाठ नंबर चार के महत्वपूर्ण प्रश्न। प्रश्न एक है कि प्रथम उत्पादित प्रतिरक्षी कौन सा है? प्रथम उत्पादित प्रतिरक्षी कौन सा है? तो ये जो आईजीएम है, ये जो प्रथम उत्पादित प्रतिरक्षी था। नेक्स्ट है, माँ के दूध में पाए जाने वाला प्रतिरक्षी कौन सा है? तो माँ के दूध में पाए जाने वाला प्रतिरक्षी है आईजीए। आईजीए ये माँ के दूध में पाए जाने वाला प्रतिरक्षी है। नेक्स्ट है, प्रतिरक्षी कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रतिरक्षी पांच प्रकार के होते हैं, IgA, IgD, IgE, IgD, IgG और आईजीएम। ये प्रतिरक्षी के पांच प्रकार होते हैं। नेक्स्ट है, कौन सा प्रतिरक्षी प्लेसेंटा यानी कि आंवल को पार कर भ्रूण तक पहुंच जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है आईजीजी। ये जो आईजीजी प्रतिरक्षी है ये प्लेसेंटा को पार करके भ्रूण तक पहुंच जाता है। नेक्स्ट है, मास्ट कोशिकाओं पर पाए जाने वाला प्रतिरक्षी कौन सा है? तो मास्ट कोशिकाओं में जो प्रतिरक्षी पाया जाता है वो है आईजीई, आईजीई। नेक्स्ट है, मनुष्य में कितने प्रकार की प्रतिरक्षी विधियां पाई जाती हैं? मनुष्य में कितने प्रकार की प्रतिरक्षी विधियां पाई जाती हैं? तो मनुष्य में दो प्रकार की प्रतिरक्षी विधियां पाई जाती हैं। एक तो होती हैं स्वाभाविक और दूसरी होती है उपार्जित। एक तो जन्म जन्मजात होती हैं और दूसरी जो उपार्जित होती हैं। नेक्स्ट है, प्रतिजन का जो आणविक भार है वो कितना होना चाहिए? तो प्रतिजन का जो आणविक भार है वो जो छः हज़ार डाल्टन है, इस छः हज़ार डाल्टन या इससे अधिक होना चाहिए। प्रतिजन का जो आणविक भार है वो छः हज़ार डाल्टन से ज़्यादा होना चाहिए। नेक्स्ट है, प्रतिरक्षी किस प्रकार के प्रोटीन होते हैं? तो प्रतिरक्षी होते हैं ये जो गामा ग्लोबुलिन जो प्रोटीन होते हैं, गामा ग्लोबुलिन, इस प्रकार के ये प्रतिरक्षी होते हैं।
नेक्स्ट है, रक्त में उपस्थित कौन सी कोशिका गैसों के विनिमय में संलग्न रहती हैं? तो जो आरबीसी होती हैं, आरबीसी लाल रक्त कणिकाएं, ये जो गैसों के विनिमय में संलग्न रहती हैं और ऑक्सीजन का ये पूरे शरीर में संचार करते हैं। नेक्स्ट है, रक्त का वर्गीकरण किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया था? तो रक्त का जो वर्गीकरण है वो सर्वप्रथम कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा किया गया था। कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, रक्त प्रतिजनों की उपस्थिति के आधार पर मानव में कितने प्रकार के रक्त समूह पाए जाते हैं? तो प्रतिजनों की उपस्थिति के आधार पर मानव रक्त में जो चार प्रकार के रक्त समूह उपस्थित होते हैं और वो है ए, बी, ये ए बी है और दूसरा है ओ। ये चार प्रकार के जो रक्त समूह मानव शरीर में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, किस रक्त समूह में ए व बी दोनों ही प्रतिजन उपस्थित होते हैं? किस रक्त समूह में ए व बी दोनों ही प्रतिजन उपस्थित होते हैं, यानी कि एंटीजन उपस्थित होते हैं, तो वो है ए बी। जो ए बी Blood_Group है इसमें ए व बी दोनों ही एंटीजन उपस्थित होते हैं। और अगला प्रश्न है, किस रक्त समूह में ए व बी दोनों ही प्रतिरक्षी यानी कि Antibody उपस्थित नहीं होते हैं? तो ऐसा कौन सा रक्त समूह जिसमें न तो ए उपस्थित होता है और न ही बी उपस्थित होता है, यानी कि न तो Antibody बी होता है न Antibody बी होता है, तो वो जो है वो है ए बी। इस ए बी Blood_Group में Antibody ए व बी अनुपस्थित होती है, जबकि प्रतिजन जो एंटीजन होते हैं वो तो इसमें उपस्थित होते हैं। अगला प्रश्न है, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है? सर्वदाता रक्त समूह कौन सा होता है? तो जो सर्वदाता होता है वो ओ जो Blood_Group होता है वो सर्वदाता है। तो इसको याद रखने की ट्रिक है ओ दाता। जैसे हम किसी को बुलाते हैं तो उनको दाता कहीं ए दाता या ये सब कह के नहीं बुलाते हैं, तो इसी प्रकार से इसका जो ट्रिक है वो है ओ दाता, ओ सबसे अधिक दाता है। फिर है सर्वग्राही, जो सबसे खून या रक्त ले सकता है वो कौन सा है? तो सर्वग्राही रक्त समूह है ए बी। ए बी जो सबसे Blood_Group ऐसा है जो सबसे रक्त ले सकता है।
आर एच कारक क्या है? तो आर एच क्या है? एक आरबीसी की सतह पर पाया जाने वाला एक प्रतिजन है। और ये दो प्रकार का होता है, एक आर एच पॉजिटिव होता है और दूसरा आर एच नेगेटिव होता है। जो लाल रुधिर कणिकाओं की सतह पर पाया जाने वाला एक प्रतिजन है, एंटीजन है इसको। नेक्स्ट है आर एच कारक की खोज सर्वप्रथम किसमें की गई थी? तो सबसे पहले तो जो महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वो आर एच कारक की खोज किसने की थी? तो ये कार्ल स्टीनर और एक विनस नामक जो वैज्ञानिक थे, इन्होंने जो मक्का का रिसस नामक एक बंदर था, इस बंदर में आर एच कारक की खोज की गई थी। फिर बाद में इसकी उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर इसको दो भागों में बांटा गया, आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव। अगला प्रश्न है, विश्व के लगभग कितने प्रतिशत लोगों का रक्त आर एच धनात्मक होता है? तो लगभग जो 85 प्रतिशत लोग हैं इनका जो रक्त है वो आर एच धनात्मक होता है, पिचासी प्रतिशत लोगों में। अच्छा, कौन सा आर एच कारक सबसे महत्वपूर्ण है? तो जो आर एच डी कारक है वो सबसे महत्वपूर्ण है, आर एच डी सबसे महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, गर्भ रक्ताणु कोरकता का प्रमुख कारण क्या है? तो ये जो एक बीमारी है एक तरह से गर्भ रक्ताणु कोरकता, और इसका जो प्रमुख कारक है वो है आर एच बेजोड़ता। आर एच बेजोड़ता के कारण ये जो गर्भ रक्ताणु कोरकता बीमारी होती है। थोड़ा सा इसके बारे में हम आपको बता दें जानकारी कि क्या होती है गर्भ रक्ताणु कोरकता। गर्भ रक्ताणु कोरकता में क्या होता है कि अगर किसी पुरुष का जो Blood_Group है वो आर एच पॉजिटिव है और उसकी शादी किसी आर एच नेगेटिव वाली महिला से हो जाती है। आर एच पॉजिटिव वाले जो पुरुष हैं इनकी जो शादी है वो आर एच नेगेटिव वाली महिला से हो जाती है। तो इनकी जो पहली संतान होगी वो तो स्वस्थ जन्म लेगी, लेकिन इनके जो पहली संतान के बाद जो भी संतान जन्म लेगी या तो वो गर्भ में ही मर जाएगी या फिर वो जीवित पैदा नहीं होती हैं, या फिर जन्म के थोड़ी देर बाद में ही उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इनकी पहली संतान तो स्वस्थ पैदा होती है, लेकिन दूसरी संतान, तीसरी संतान जो भी होगी वो सब या तो मृत पैदा होगी या फिर जन्म के थोड़ी देर बाद में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये किस कारण होता है? ये होता है आर एच प्लस वाले जो पुरुष की शादी आर एच माइनस वाली महिला के साथ कर दें तो ये भयानक बीमारी हो सकती है। और इसकी रोकथाम के लिए जो प्रथम प्रसव होता है, प्रथम प्रसव जो प्रथम डिलीवरी होती है उसके बाद में जस्ट एक टीका लगाया जाता है जिससे कि इस बीमारी से बचा जा सकता है। तो ये आर एच बेजोड़ता के कारण ये जो गर्भ रक्ताणु कोरकता बीमारी होती है। कक्षा दस की जो विज्ञान है इसमें इसका पूरा दे रखा है वर्णन, चित्र भी बना रखा है, आप वहाँ देख सकते हैं।
रुधिर वर्ग को नियंत्रित करने वाले विकल्पों के नाम लिखिए। तो रुधिर वर्ग को जो नियंत्रित करते हैं वे विकल्पी हैं आई ए, आई बी और आई आई। ये जो रुधिर वर्ग को नियंत्रित करते हैं। नेक्स्ट है, यदि किसी व्यक्ति का जीन प्रारूप आई आई है तो उसका रक्त समूह क्या होगा? तो अगर किसी व्यक्ति का जो जीन प्रारूप आई आई है तो उसका जो Blood_Group होगा वो होगा ओ, और ओ तो हम जानते ही दाता है। ओ क्या है? ओ दाता, ओ सबको खून दे देता है, तो महत्वपूर्ण है ये भी। अच्छा, रक्तदान के दौरान बरती जाने वाली असावधानियों में से, से कौन से रोग हो सकते हैं? अगर हम Blood_Group जो जो ब्लड हम डोनेशन कर रहे हैं उस समय जो असावधानियाँ बरती जाती है तो कौन कौन से रोग हो सकते हैं? तो एक तो H I V, H I V AIDS संबंधित, एक हेपेटाइटिस बी और सी, एक जो जैकब रोग होता है वो भी हो सकता है, और ये महत्वपूर्ण रोग है H I V, hepatitis B और सी और जैकब रोग, ये एक महत्वपूर्ण रोग है जो हो सकते हैं। फिर है पैराटोप क्या है? तो पैराटोप प्रतिरक्षी का वह भाग होता है जो प्रतिजन से क्रिया करता है, और ये वही स्थिति होती है जब जो आर एच पॉजिटिव वाले पुरुष की शादी आर एच नेगेटिव वाली Blood_Group वाली महिला के साथ कर दे तो ये जो पैराटोप की स्थिति इसमें भी बनती है। नेक्स्ट है प्रतिरक्षी अणु का आकार कैसा होता है? तो प्रतिरक्षी का आकार इस तरह से होता है, कुछ ये डबल ये होता है और ये यानी कि ये वाई के आकार का होता है, और जहाँ पर ये दोनों मिलते हैं इनको हिंज कहा जाता है, इसको हिंज कहा जाता है, हिंज या कब्जा भी कहा जाता है इसको। भारत में अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष हम भारत में अंगदान दिवस तेरह अगस्त को मनाते हैं, और दैनिक भास्कर की ओर से एक और हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड की ओर से अंगदान महादान जिंदगी बचाएं इस तरह का एक कार्यक्रम अभियान भी चल रहा है। नेक्स्ट है रक्तदान क्या है? रक्तदान क्या है? तो रक्तदान एक ऐसी विधि है जिसमें एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के रक्त परिसंचरण तंत्र से रक्त या रक्त आधारित उत्पादों जैसे प्लेटलेट्स, प्लाज्मा आदि को स्थानांतरित किया जाता है। तो <clears throat> रक्तदान यानी कि ब्लड डोनेशन क्या, तो एक ऐसी विधि है जिससे व्यक्ति के एक व्यक्ति का खून दूसरे व्यक्ति को चढ़ाया जाता है, या रक्त पर आधारित जो भी प्रोडक्ट है जैसे प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, इनको जो दूसरे के रक्त में स्थानांतरित किया जाता है।
अच्छा, रक्त के स्रोत के आधार पर रक्तदान कितने प्रकार का होता है? तो ये दो प्रकार का होता है, समजात और समजीवी। अगला है, हाल ही में देहदान की घोषणा करने वाले दो व्यक्ति कौन हैं? तो जो साध्वी है रितंभरा दीदी जी, इन्होंने और गौतम गंभीर क्रिकेटर हैं, इन्होंने भी जो देहदान करने की घोषणा की है। इसके अलावा जो पश्चिम बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर ज्योति बसु, इन्होंने भी देहदान करने की घोषणा की है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम दैनिक विज्ञान में रसायन पाँचवें पाठ के प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि पाँचवें पाठ के आपको नोट्स अवेलेबल हो सके। इसमें हम देख सकते हैं आप इस तरह के हम ये आपके लिए प्रश्न लेकर आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।